तोड़े वी आर गोईंग टो लान अबाउट नाइन्थ क्लास पोयम वक लिटिल स्लोर डाड़ी अप्रिशियेशन तर विद्धारती मित्रान्नो अथा अप्रिशियेशन चे याटी कानी तुम्छे पाच मार्स जाहेद त्या अथा कवर होना रहेद तर विद्धारती तर अपन पाच मारस टी एडिकाने अप्लेला संपुर्न पोयम पाईचाहे औक तुम्हाँ सुला माइटी आहे कि वेगेला पोयम आप्लेला एडिकाने आहेद आणि एजह doughटी फेडिव स्लॉर डैडिंजातु फेडिजिन स्लॉर डैडिंजा व कंषेट मेरल फास्मार स्लॉर डैडिंजा. तर याच डिवादेशन कसा है अपन बघुया तर परिदेशन कसा है यह नारहे तर रिड़ फौलेंग पोयम मन्झे कवीते मदे अपलेल एक पोयम यह नारहे और प्रास्ण जवाँ आपन वाथसों तेमा अपलेल लक्ष तालन पैचे read the poem and write an appreciation appreciation मंज़े का है रशग्रन रशग्रन लिया कवीते चछ रशग्रन of it with the help of the points given below मंज़े दिलेले जे मुद्या है त्या मुद्या चा अधारे तुमाला काय कराय चाहे याठी कानी रशग्रन कराय चाहे विद्यार्थिमित्रान मंगबगा याठी कानी टाइटल आहे तर टाइटल ला अपलेला आरदा मार्श देने आतालेला है किती आरदा मार्श दवीच आनी नवीच जो पेपर पैटरन आहे तो कसा है सार काच आहे लग्षा देचा मधे कुटलाई फरकाच अफरत नाई है नेम आप दा पोएट यहला सुदा आरदा मार्श देने आतालेला है तो जानांता राइमिंग स्कीम एक मार्श आनी फिगर आप स्पीच वन मार्श आनी थीम और सेंट्रल आइडिया आप दा पोएम इड़ीज टो मार्श ओके तो राश प्रकारे अपलेला यह को वित्यच अप्रेशियेशन चाटी मार्श देने आतालेले तो आपलेला पाच मार्श कशा प्रकारे कोवर कराई चाही थी आपन बोगतोई तो यह मदे पहला अपला प्रशना है कि वाक लिटिल स्लोर डैडी तो टाइटल ताइटल अपलेल प्रशना है कि वाक लिटिल स्लोर डैडी अपलेला प्रशना है कि वाक लिटिल स्लोर अपलेला प्रशना है दोन स्पिकर आप स्पिच लेलेला आएज बगा इनवर्जन पहला कुंता है इनवर्जन शेड अलेटल चाहिल स्माल तर इन दिस लाइन दो ओड्स इन लाइन आइन आप्रेंज रह इन प्रेक्ट ओर्डर यही जे शब्दा है ते करेक्ट ओर्डर न लिन्या तालेले नाई है तमंग दा करेक्ट ओर्डर शुड भी कसे आसा हैला पाईचे लिटिल स्माल चाहिल सेड लिटिल स्माल चाहिल सेड आशा प्रकाची करेक्ट ओर्डर आसा हैला पाईचे आता याठीकाने आनकी नेक वापर लेला ही, Metaphor, the figure of speech in the poem is extended metaphor, which Metaphor, extended Metaphor, वापर लेला ही, मझे संपुर्न कवीते मदे Metaphor चा वापर करने आलेला ही, विद्धारतिमित्रानों, आता भुगे आपन के what is the central idea, दोन मार साथी याठीकाने हाँ प्रस्ना ही, the poem is based upon the expectation of the child from his or her father, मझे, ही जी संपुर्न कवीता है, ती कशा वर बेशा है, तर याठीकाने मुलाची आपले वडिला कडून आसलेली आपेक्षा, okay, the child wants to do the things as his father does, मझे, मुलाला सवाटत, क्या आपले आसले वडिलानी कहीतरी गोश्टी करावयात, right, so he requests him, to tackle the activities slowly with which he could understand those activities, मझे, त्याला त्या समस्या समझावयात, त्याला त्या समस्या समझावयात, मनुन तो आपले वडिलाना संगता है, कि तुम्हे हलवार पने चाला, हलवार चाला पन मझे कहा है, कि walk with a behaving manner, mannerism and with a distinctively, the importance of the father, the importance of the father as a role model, you know that here poem is a role model, मन्जे, the father is a role model of this poem, and is the central idea of the poem, okay, and the child in the poem wants to imitate his father, मन्जे, the child in this poem, imitate the father, मन्जे, त्याला वडिलान्च अनुकरन कराईच आहे, Hence the child requests his father to be more considered towards his niece, मनुन तो आपले वडिलाना संगय लगलेला है, कि माजे जा गर्जा आहे, त्या गर्जे जवापती, तुम्हे एठीकानी संगले प्रकारे, माजे गर्जा लक्षाठ्थेवा, आनि या गर्जा लक्षाठ्थेवा, आनि या गर्जा लक्षाठ्थेवा, सेंड करना रहे, त्या मोडे तुम्हे अजा स्थाइन ला, सब्सक्राइब करा, लाइक करा, सब्सक्राइब करा, लाइक करा, आनि शेयर करा, आनि जर तुम्हे शेयर केला, तरीतर मित्रा अना सुदा, एठीकानी सिखने साप्याची, संधी मिलना रहे, Thanks for watching my video, have a nice day, bye!